तो दोस्तों, एक सख्त आदेश सरकार का या कह सकते हैं कड़ा फैसला शीघ्र लागू होने जा रहा है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की सभी कंपनियों को इसका पालन करना होगा और ये कदम उठाया है सरकार ने सड़क सुरक्षा को लेकर आपकी सुरक्षा के लिए। तो आज आपके लिए ये मस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर भी करना है और साथ ही वीडियो को लाइक तो अवश्य करना है ताकि हम इसी तरह की लेटेस्ट न्यूज़ आपके लिए शेयर करते रहें। दोस्तों, सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय ने शुक्रवार को एक अधिसूचना जारी की है जिसमें सभी ऑटोमोबाइल्स कंपनियों के लिए अपनी गाड़ियों में ड्यूल एयरबैग देना अनिवार्य कर दिया गया है, क्योंकि आप अभी तक देखते थे कंपनियां अपने टॉप मॉडल्स में ही इन्हें दिया करती थीं। यानी अभी भी बहुत सी ऐसी कंपनियां हैं जो सेफ्टी के मानक को केवल एक फॉर्मेलिटी के तौर पर लेती हैं, अपनी लाइबिलिटी या अपनी जिम्मेवारी के तौर पर नहीं लेती हैं। तो ये बहुत ही गलत बात है, लेकिन सरकार ने जब इस बारे में आदेश जारी कर दिया है तो ये एक बिल्कुल सेफ्टी की तरफ बहुत ही अच्छा कदम इसे मान सकते हैं। और इसके बारे में गजट यानी सरकारी पत्र में अधिसूचना जारी कर दी गई है। ये नियम क्या है, आपको इसमें क्या फॉलो करना होगा या ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को क्या इसमें फॉलो करना होगा और क्या इसकी डेडलाइन है, सारी इन्फॉर्मेशन आपको आज की वीडियो में मिल जाएगी। तो आप चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और प्रेस करें बेल का आइकॉन भी, क्योंकि सबसे पहले हम यहाँ शेयर करते हैं आपकी सेफ्टी के बारे में जो भी मस्ट इम्पोर्टेंट न्यूज़ आती है। तो दोस्तों, मंत्रालय का यह कहना है कि ड्यूल एयर बैग्स होना एक महत्वपूर्ण सुरक्षा उपाय है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हम इससे एक कदम और आगे सोचते हैं। गाड़ियों की बॉडी बिल्डअप के लिए भी निश्चित रूप से कोई अधिसूचना या गवर्नमेंट का आदेश आना चाहिए कि चाहे वो बेस सेगमेंट की गाड़ियां हों, लेकिन उनका बॉडी बिल्डअप भी बिल्कुल सेफ्टी के मानक पर होने चाहिए, बल्कि सेफ्टी टेस्ट होकर ही गाड़ियां सेल होनी चाहिए। ऐसा हमारा इस बारे में विचार है। आप क्या सोचते हैं, आप भी अवश्य लिखिए। वैसे सरकार का जो आदेश है आपको बता देते हैं, जो न्यू रूल्स लागू किए गए हैं उसमें मंत्रालय ने कहा है कि 1 अप्रैल 2021 के पहले दिन या उसके बाद निर्मित नए वाहनों में आगे की दोनों सीटों के लिए ड्यूल एयरबैग यानी ड्राइवर और उसके लिए आवश्यक है। वहीं जो पुराने वाहन हैं उनके संदर्भ में मंत्रालय ने कहा है कि 31 अगस्त 2021 से नई गाड़ियों के मौजूदा मॉडलों में भी आगे की ड्राइवर की सीट के अलावा को पैसेंजर के लिए भी एयरबैग लगाना अनिवार्य होगा। और सरकार का यह भी कहना है 31 अगस्त के बाद अगर कोई कार सड़क पर बिना एयरबैग के चलती मिलेगी तो उसका चालान काटा जाएगा। ये बहुत ही अच्छा फैसला है, हम सपोर्ट करते हैं, उम्मीद है हमारे सभी सब्सक्राइबर भी इसको सपोर्ट्स करेंगे। बल्कि हम तो कमेंट्स देखते हैं अपने चैनल पर, जहां पर सभी लोग बिल्कुल एक मत से यही कहते हैं कि कंपनियों को अब बिल्कुल अपनी सोच बदल लेनी चाहिए, उन्हें गाड़ियां ही ऐसी बनानी चाहिए जो अब नॉर्मल कंडीशन में भी सेफ रहें। नॉर्मल कंडीशन के बारे में तो कहना क्या है, जब तो आप कुछ भी कह ही नहीं सकते हैं। नॉर्मल कंडीशन में तो हर गाड़ी चलती रहती है और अब नॉर्मल कंडीशंस कभी कहकर नहीं आती हैं। तो पहले से ही सतर्क, सावधान और सुरक्षित गाड़ियों का अगर निर्माण हो तो दुर्घटनाओं का स्तर बहुत कम हो सकता है, बहुत कम हो जाएगा। तो ये बहुत मस्ट इम्पोर्टेंट कदम है और इसके लिए हम निश्चित रूप से भारत सरकार को भी धन्यवाद देते हैं। और इसमें एक बहुत बड़ा योगदान, आप कह सकते हैं सोच को भारत में एक बहुत बड़ा योगदान, इस नई सोच को पैदा करने का योगदान टाटा ग्रुप का भी है। तो निश्चित रूप से हम उन्हें भी धन्यवाद करते हैं, क्योंकि सबसे पहले जो सुरक्षा की बात की शुरुआत हुई, आप जानते होंगे किन गाड़ियों से शुरुआत हुई। सबसे पहले इस बारे में चर्चा कहाँ से शुरू हुई, टाटा की गाड़ियों से, जहाँ सबसे पहले नेक्सॉन को मिले थे सुरक्षा में 5 स्टार, और तभी लोगों ने जाना कि सुरक्षा क्या होती है। और आज भी टाटा जो गाड़ियां बनाते हैं, चाहे वो हैचबैक सेगमेंट की है, चाहे वो सेडान में टिगोर जैसी गाड़ियां हैं या प्रीमियम हैचबैक में अल्ट्रोज जैसी गाड़ियां हैं, सभी में सुरक्षा का ध्यान रखते हैं। तो आपका क्या विचार है इस नए मूवमेंट के बारे में और टाटा के योगदान के बारे में, आप अवश्य यहाँ पर लिखिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, चैनल को सब्सक्राइब। और दोस्तों, इसमें सरकार ने तो खैर जो फैसला किया है, आपको, हमको, सभी को जागने की आवश्यकता है। अगर आप जाग जाएं तो कंपनियां खुद ही मजबूर हो जाएंगी ऐसी गाड़ियां बनाने के लिए जो आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए 100% सुरक्षित होंगी, क्योंकि सारा मार्केट ऑटोमोबाइल्स का आप ही पर तो निर्भर है। अगर आप सोच बदलेंगे तो कंपनियां खुद बदल जाएंगी और इसी सोच को बदलने की आवश्यकता के लिए हमने इस चैनल का निर्माण किया है। टाइम टू टाइम आपके साथ हम यहाँ पर इसी तरह की वीडियो भी शेयर करते हैं, तो आप भी चैनल को सपोर्ट्स करें ताकि इस मुहिम को हम और भी आगे ले जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
दोस्तों, आप इस एयरबैग्स के फीचर्स को कम बेनिफिट का ना समझें, क्योंकि एयरबैग्स का जो निर्माण होता है कॉटन के द्वारा होता है, जिनमें सिलिकॉन की कोटिंग होती है। आपको इसके बेनिफिट आपको हम यहाँ पर शेयर कर रहे हैं। और एयरबैग के अंदर सोडियम एजाइड गैस भरी होती है। जब कार के बम्पर में आगे की तरफ एक सेंसर भी होता है, जैसे ही कोई चीज़ वेग से बम्पर से टकराती है, सेंसर एक्टिवेट हो जाता है और उस हादसे के दौरान एक सेकंड से भी कम वक्त में एयरबैग्स खुल जाते हैं, जिससे चोट लगने का, इंजरी का खतरा यानी कम हो जाता है। और यात्रियों का सिर खास तौर से आगे जो सबसे सेंसिटिव है उसमें चोट नहीं लगती है और उनकी जान की सेफ्टी बनी रहती है। तो ये भी एक बहुत अच्छा कदम यहाँ पर हम मानते हैं। और आप जानते होंगे हमने एक वीडियो शेयर की थी जिसमें हमने कहा था, जो सरकार का एक आदेश आया था उस बारे में अपनी राय भी शेयर की थी। कहा गया था इस बारे में राजमार्ग मंत्रालय द्वारा कि अब गाड़ियों को अपनी सेफ्टी रेटिंग्स पर भी विशेष ध्यान देना चाहिए। और केवल यही नहीं, रियर कैमरा भी या सेंसर भी ये एक अनिवार्य फीचर्स में अपने बेस मॉडल में भी डाल देने चाहिए। कोई ज़्यादा इसमें कॉस्टिंग नहीं आती है, ये आप भी जानते होंगे। अगर आपने आफ्टर मार्केट इंस्टॉल कराया है इस तरह का सिस्टम तो कंपनियां चाहें तो इन्हें दे सकती हैं, टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम दे सकती हैं। हालांकि इन फीचर्स को कंपनियां अभी टॉप मॉडल में देती हैं, लेकिन अगर ये सिस्टम आ जाते हैं तो एक सेफ्टी एक अलग ही टाइप की बन जाएगी। तो कुल मिलाकर यही सामने आता है कि अब जनता को निश्चित रूप से बहुत जागरूक होने की आवश्यकता है। जहां सरकार का प्रयत्न है वहां आप सभी को भी इस बारे में प्रयत्न करना चाहिए। ऐसी ही गाड़ियां परचेज करनी चाहिए जो 100% सेफ हों, क्योंकि आपके पैसे का वहीं पर सदुपयोग होता है, जो आपकी फैमिली और आपको सुरक्षित रखें। तो ये है इस बारे में हमारे विचार। आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगती है अवश्य लिखिए और इस वीडियो को जितना भी पॉसिबल हो अपने सभी ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए, क्योंकि सरकार तो इस बारे में कर ही रही है, आपको भी जागरूक होने की निश्चित रूप से आवश्यकता है और इस अवेयर को शेयर करने की भी आवश्यकता है। तो दोस्तों, मिलेंगे इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।